नमस्कार आप देख रहे हैं भारत म्यूज और मैं हूँ आपके साथ आशीष विराद शुकला आज मैं आपको बताने बाला हूँ यह तबलीगी जमाद किस चडिया का नाम है, किस बला का नाम है मैं आपको बताओं तबलीगी जमाद का शाब्दिक अर्थ होता है Society for spreading faith यानि कि विश्व इस्तर पर सुन्नी मुसल्मानों का प्रिचार प्रसार करना जो मुसल्मानों की मूल जो इस्लामिक पद्धिती की तरब जुकाव होता है उनको बढ़ावा देना इनका काम होता है मैं आपको बताओं ऐसा माना जाता है कि इस तबलीगी जमाद के अनुवाई देड़ सो मिलियन है दच्छड एजिया में इनकी जो संख्या सबसे अधिक है करीब 155 देशों में तबलीगी जमाद की पहुँच है मैं आपको बताओं इस तबलीगी जमाद के संस्थापक सब अभी जो संस्थापक है वो मुहम्मद इलियाज और मैं आपको बताओं तब्लीगी जमात की जड़ें बांगलादेश, भारत, पाकिस्तान, ग्रेट बिटेन, इंडोनेशिया, मलेशिया, रूस, बीस देशों में बड़े देशों में भी इनकी पहुचे हैं और मैं आपको बताओं इसके अन्याई बहुत जादा है, 1500 मिलियन इसके अन्याई है, बिश्विस्तर पे और मैं आपको बताओं धर्म, इनका इसलाम है, पाठे करम, कुरान, हदीश पढ़ाते हैं, भाषाओं में, आर्बिक, बैंगॉली और उर्दू पढ़ाई चाती है मैं बताओं इस आंदोलन को 1927 में मोहमद इलियाज कांदलवी ने भारत में शुरू किया था, और इस तबलीगी जमाद का मूल उद्देश है, आध्यात्मिक इसलाम को मुसल्मानों तक पहुचाना और फैलाना, आज सुल्खियों में ये इसलिए है क्योंकि तबलीगी जम निजामुदीन गुट ने एक धार्मिक मंडली का निजामुदीन पश्मी दिली में 17-19 मार्च 2020 तक एक कालकरम किया था, जिससे ना इन्होंने कोई प्रशासनिक अप्रूबल लिया था, ना ही गौर्मिंट की इसकी पमीशन थी, कि गौर्मिंट ने और पहले हैं, वो क्या कर रही थी, और फिर इतने लोग इस निजामुदीन पश्मी दिली में कैसे इखटे हो गए, और ये जिहाद करने के लिए इखटे हुए था, क्या है, ये भारत न्यूज के बहुत बड़े सवाल है, और मैं आपको बता दू कि इस वीडियो में इतना ही, यद झाल